अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं kela ka kufta। इसके लिए मैंने केला ले लिया, उसे छील लिया, वॉश करके प्रेशर कुकर में डाल हिसाब से पानी डालेंगे, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। फिर दो प्रेशर आने के बाद मैंने लिड निकाल दिया और उसके बाद सारे जो भी केले बॉयल हो चुके हैं उसे बॉल में निकाल दिया है। और ये एकदम गर्म ही गर्म आप उससे निकाल लें, पानी में से ड्रेन, पानी ड्रेन करके और केले को बाहर निकाल के प्याला में रखे। और स्पून की हेल्प से आप हाथ से भी कर सकते हैं ईजिली मैश, बट ये गर्म होता है दैट्स वाई थोड़ा भाप होता है उसमें, वेपर की वजह से नहीं कर सकते हैं। तो स्पून से अच्छे से मैश कर ले उसे, कोई गुलटी उसमें ना रह जाए। फिर मसाले ऐड करेंगे, हल्दी, मिर्चा, ज़ीरा, गोल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, नमक। और अगर आपके पास मैगी मसाला, आप ऐसे तो मैगी मसाला हर खाने के लिए परफेक्ट होता है, आप चाहते हैं तो उसमें डाल सकते हैं। और थोड़ा सा सत्तू डालेंगे, ठीक है। फिर फिर हम लोग चाट मसाला डालेंगे और चाट मसाला के बाद जो हरी मिर्च कटी हुई है, अदरक एंड प्याज, तीनों को आप एक साथ डाल दें वन बाय वन करके। आ, पहले हरी मिर्च डाल दीजिए, फिर अदरक डालिए, फिर प्याज डालिए और अब इसको मैश करना है। और मैश हम लोग अपने हाथों से करेंगे। समटाइम्स हर जगह पे आपका स्पून या फिर कुछ भी काम नहीं आता है, आपको अपने हैंड से ही, आप घर का खाना बना रहे हैं तो हैंड का इस्तेमाल करने, अच्छे से वॉश कर लीजिए। ये देखिए जो हाथ से मिक्सअप होता है ना, उसका सेटिस्फेक्शन एक अलग ही होता है। तो इसको मिक्स कर लीजिए आप, गीले हाथ से थोड़ा सा हल्का पानी लगाइए और उसके बाद फिर एक बार मैश करिए और फिर ये देखिए पूरा अच्छे से मैश हो चुका है। अब इसका हम लोग टिकिया एंड गोल गोल कोफ्ता जैसा बनाएंगे, ठीक है। तो हैंड वॉश कर लिए और आप पानी रखिए, आप एक बना ले रहे हैं ना तो उसके बाद स्टिकी सा हो जाता है आपका हाथ, तो साइड में पानी रखेंगे ना उसे घी हाथ को करके भीगा भीगा के बनाएंगे। ये देखिए मेरे हाथ में बिल्कुल भी नहीं लगा, क्लीन भी है हैंड और पानी के हेल्प से स्टिकी भी नहीं हो रहा है, बहुत ही परफेक्शन के साथ ये बन रहा है। तो आप पानी में डुबा डुबा के और इस तरीके से बना सकते हैं। मैंने पहले गोल गोल कोफ्ता बनाया है, इसका मैं ग्रेवी वाला भी वीडियो अपलोड करूँगी नेक्स्ट वीडियो में, बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है ये। तो ये सिर्फ टिकिया का है, पहले मैंने एट ए टाइम ही दोनों चीज़ बना लिया है, कोफ्ता भी बना लिया एंड टिकिया। ये देखिए ये टिकिया हो गया। उसके बाद अब आप पैन गरम कर लें, ऑयल गरम हो जाए तो आप उसको फ्राई करना है। बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल लगता है, देखिए मैंने थोड़ा ही ऑयल डाला, ज़्यादा डाला भी नहीं है। आप कढ़ाई में भी कर सकते हैं, मैंने पैन में किया है, इसमें थोड़ा कम तेल लगता है। और ये हो जाए तो इसे पलट देना है, ठीक है। धीमी आंच पे पकाना है बहुत पेशेंस के साथ। इसको आप हाई फ्लेम पे कर देंगे साइड साइड से तो वो पक जाएगा, जल जाएगा, बट अंदर का कच्चा रह जाएगा। इसीलिए आप धीमी आंच पे पकाएं अलट पलट के। और ये देखिए रेडी है। आप इसको रोटी, आ, मिर्चा, प्याज, नींबू जैसे चाहते हैं ना, आप चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं, रोटी पराठा के साथ भी खा सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.